Hello friends, welcome back to my channel Shalini Singh. तो आज हम लोग बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक कंप्लीट करने वाले हैं, जिस टॉपिक का नेम है probability. तो सबसे पहले मैं आपको बता देती हूँ probability होती क्या है। तो probability को अगर हम लोग समझते हैं इजी लैंग्वेज में तो उसका मतलब होता है किसी चीज़ के होने की संभावना। मतलब अगर आपको नहीं समझ में आता है तो मैं एक एग्जाम्पल के थ्रू आपको समझाती हूँ। जैसे जब हम लोग कोई भी क्रिकेट मैच या कुछ भी खेलते हैं तो हम लोग सबसे पहले टॉस करते हैं। टॉस के लिए हमें चाहिए रहता है एक कॉइन। तो जब भी आप कॉइन को टॉस करोगे तो आपके पास दो चीज़ होती हैं, या तो फर्स्ट टीम कहेगी मैं हेड ले रहा हूँ या टेल ले रहा हूँ। मतलब दो चीज़ हो सकती है, या तो हेड आएगा जब भी आप कॉइन को टॉस करने वाले हो, या तो हेड आ जाएगा या तो टेल आ जाएगा। मतलब सिर्फ दो probability है, या तो हेड आएगा या तो टेल आएगा। तो इसी चीज को हम probability कहते हैं। अब probability में आपको फाइंड आउट ये करना होता है कि कितनी चांसेस हैं कि अगर हम टॉस करेंगे कॉइन और हेड आ जाए। सेम इस तरीके का है ये चीज, जैसे कि आपको मैंने एक डाइस दिया, डाइस वो होता है आ, जिसको हम लोग लूडो में खेलते हैं ना, तो उसमें छह चीज आ सकती हैं। जैसे मैं यहाँ पे आपको बता देती हूँ एक बार, या तो वन आ सकता है क्योंकि डाइस में वन होता है ना, two three four five six, इन छह चीज होती हैं ये। इन छह में से कोई भी एक चीज एक बार में आएगी। तो टोटल कितनी चीजें आ सकती हैं आपको पता है, छह में से कुछ भी आ सकता है। तो अगर मैं probability पूछूं कि थ्री के आने की probability क्या होगी, तो यही चीज फाइंड आउट करते हैं हम इस चैप्टर के थ्रू कि जब आप एक डाइस को फेंकने वाले हो तो थ्री आएगा या नहीं आएगा, अगर आएगा तो उसकी क्या probability या क्या पॉसिबिलिटी है कि थ्री ही आएगा। तो ये चीज अगर हम निकालेंगे तो इसी को हम probability कहते हैं। अगर आपको नहीं समझ में आता है तो कोई दिक्कत नहीं, मैं आपको एक एग्जाम्पल के थ्रू समझा देती हूँ जल्दी से। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से पहले सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सेम मैं इसी क्वेश्चन को आपको पहले एक फॉर्मूला भी बताना बहुत ज़रूरी है कि अगर आपको किसी भी चीज़ की probability निकालना है तो एक फॉर्मूला आपको पता होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो उस फॉर्मूले को आप जल्दी से अभी ही रट लो। probability निकालोगे तो ऊपर आएगा number of trials in which the event happened, the event happened upon आएगा टोटल आउटकम्स, टोटल आउटकम्स। अब अगर आपको ये समझ में नहीं आ रहा होगा कि ये क्या लिख दिया, समझ में ही नहीं आता है, तो इजी फॉर्मूला ये होता है favourable outcome upon टोटल आउटकम। इसका मतलब ये है, नीचे टोटल लिख देंगे हम लोग, क्या-क्या चीजें आ सकती हैं सारी चीजें हम नीचे लिख देंगे काउंट कर कर, और ऊपर लिखेंगे जो चीज हमें चाहिए। जैसे यही सेम अपन लोग क्वेश्चन लेते हैं, ये probability लिखी है किसी चीज, किसी इवेंट के होने की, पी ऑफ ई मतलब किसी इवेंट के होने की probability. एक डाइस दिया मैंने आपको, डाइस वही होता है जो हम लोग जिससे लूडो खेलते हैं ना, एक वो आता है, उसी को मैंने आपको दिया है। और मैंने आपसे कहा कि आप उसको रोल करो और मुझे बताओ क्या probability होगी कि उसमें वन आ जाए। तो आपको probability बनाना, बताना है कि आपको एक डाइस दिया गया है, उसको सिर्फ एक बार आप रोल कर रहे हो और आना चाहिए वन। तो उसके लिए आप सबसे पहले काउंट करोगे क्या-क्या चीजें आ सकती हैं। तो या तो वन आ सकता है, या तो टू आ सकता है, या थ्री, या फोर, या फाइव, या सिक्स। मतलब इन छह चीजों में से कोई भी एक चीज आएगी एक बार में, ये तो आपको पता ही होगा। तो टोटल आउटकम में हम लिख देंगे कितनी चीजें आ सकती हैं, छह आ सकती हैं। और ऊपर क्या आ सकता है सिर्फ, क्योंकि हम probability निकाल रहे हैं वन की, तो वन ही ऊपर आना चाहिए, ऐसा हम मान के चलते हैं। मान के क्या ऐसा ही होता है। तो वन की probability हम मान लेंगे कि वन यहाँ पे कितनी बार लिखा है, वन सिर्फ एक ही बार लिखा है, मतलब वन के आने की इन छह में देखते हैं तो एक ही बार की probability है। तो ये आ गया वन, क्योंकि हमें फेवरेबल कितना था वन, तो वन ऊपर लिख दिया। टोटल आउटकम्स में नीचे सिक्स लिख दिया। हम ये, ये वाला सिक्स यहाँ पे नहीं लिखा है मैंने, यहाँ पे मैंने सबको काउंट करके जितनी भी होती हैं, अगर यहाँ सेवन एट होता तो मैं उनको भी काउंट कर लेती और जितने आते हो उतने लिख देती। तो ये probability है वन के आने की। तो मैंने आपको एक डाइस दिया था, तो वन के आने की क्या probability है, वन के आने की ये probability है कि छह में से एक बार वन आ सकता है। तो ये हमारा इस क्वेश्चन का आंसर हो गया। इसके बाद आ, ये मैंने थोड़ा सा introduction दिया था। इसके बाद ये जो एक्सरसाइज आपके बुक में गिवन है ना, इस एक्सरसाइज को हम कंप्लीट करेंगे पूरा। इस एक्सरसाइज को मैं आपको कंप्लीट कराने वाली हूँ। ये रही, काफी लेंदी एक्सरसाइज है, लेकिन अपन लोग बड़े आसानी से इसको करेंगे। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब।